हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमस्कार दोस्तो जरहट के हिंदी में आप सभी के ग्वाफिर से इस स्वागत है दोस्तो सौ सालों के बाद बन रहा है ऐसा महा संयू भगवान विश्णू की किर्पा से एन रासी वालों पर होगी धन की वरसाथ आईए जानते हैं इस दुनिया में हर इंसान चाहता है कि वह सबसे अमीर इंसान हो और इस दुनिया में हर कोई मातल लक्ष्मी की किर्पा पाना चाहता है सोचता है उसके पास धेर सारा पैसर है उसका जीवन खुस्यों से भरा रहे लेकिन असल जीवन में अक्सर ऐसा नहीं हो पाता किसी को जीवन में सारे सुक मिलते हैं तो किसी को थोड़ी भी नसीव नहीं होता सभी मनुष्य का जीवन उतार और चड़ाओ से भरा हुआ है कभी सुक मिलता है तो कभी दुख मिलता है यह तो हमारे जीवन में हमीशा लगा ही रहता है मनुष्यों को अपने जीवन काल में बहुत सी परिशानियों से कुजरना पड़ता है हमारे हिंदु धर में शास्त्रों का बहुत ही महत्तों मानग है और शास्त्रों के अनुसार घरे हमारे जीवन में बहुत महत्तों रखते हैं हमारा पूरा जीवन ग्रहों की चाल पर मिर्भर करता है ग्रहों की चाल से हमारे जीवन में निरंतर कुछ ना कुछ बदलाव होते रहते हैं हमारे जोति सास्त के अनुसार सौ साल बाद ऐसा महा सयोग बन रहा है जिसमें की चार राशी वालो जात्कों पर माता लक्षमी परसन होने वाली है और उनकी उपर किरपा वरसाने वाली है आज हम आपको उन चार राशीों के नाम बताने जा रहे हैं जिनकी किस्मत जून के बार चमकने वाली इस रासी के लोगों पर माता लक्षमी की बहुत ज़्यादा महरवानी हो रही है आई ये जानते हैं पहली राशी है मेश राशी मेश राशी के जात्कों परमाल लक्षमी बहुत ज़्यादा महरवान नजर आ रही है आपको बहुत सारा धन लाब होने वाला है आपको अपनी ह हर काम में शफलता मिलेगी साथ धन संबंदित सभी परिशानियों से आपको छुटकारा मिल जाएगा नौकरी पेशा को नई नौकरी मिलने के योग बन रही हैं व्यापारियों को उनके व्यापार में त्रक्के मिलने के भी संखे दिख रहे हैं दूसरी जो रासी है वह है कुम्ब रासी दोस्तो इसके बाद कुम्ब रासी वाले आते हैं पता दें कि इस रासी के लोगों के जीवन में भगवान विश्नु की किर्पा से अच्छे समय की शुरुआत होने वाली है कुम्ब राशी वालों की जीवन में भगवान विश्णू की दया से आने वाले समय में उनके जीवन में अंचाहे धन आने की संभावना है इसके अलावा इस राशी के लोगों को हर छेतर में अपार तरक्की मिलने का संयोग वन रहा है बता दे कि कुम्ब रासी वालों की जीवन में एक अच्छा बदलावाने वाला है और इसके साथ ही उन्हें नए साथी का भी साथ मिलेगा जो ताउम्र उनके साथ रहेगा इस राशी के जात्कों के लिए ये समय पारिवारिक और सामाजी दोनों तरफ से कावी सुख में बीदने वाला है तीसरी राशी है धनू राशी भगवान विश्णू की किरपा जिन राश्यों पर होने वाली है उनमें से एक धनू राशी के लोग भी है बता दें कि इस राशी के जात्कों के जीवन में भगवान विश्णु की किर्पा से अपाहर धन लाव होने की संभावना बन रही है और इसके साथ इस राशी वालों के जीवन में सभी रुके हुए कार्रे पूरे होंगे लंबे समय से चले आ रहे आर्तिक तंगी से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा और साथ ही जिनकी शादी नहीं हुई है उन्हें एक अच्छा जीवन साथी के मिलने की संभावना बढ़ रही है तो ये थे वो तीन राशी के जातक जिनके जीवन में भगवान विश्णु की किर्पा से सौ सालों के बाद इतना अच्छा स्योग बनने जा रहा है जो कि उनकी जिन्दगी को पूरी तरह से बदल के रख देगा भगवान विश्णु की किर्पा और आशिरवास से इस रासी वालों के जीवन में चले आ रहा है सभी दुखों का अंत होगा और खुश्यों का आगम और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों सब्सक्राइब करना भूलें